जय हिंद दोस्तों, अगर आपके पास में एनसीसी सी सर्टिफिकेट है और आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं और आप चाहते हैं Indian Army में ऑफिसर बनना, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, महिला हो या पुरुष हो, आपके पास में है Indian Army में ऑफिसर बनने का एक सुनहरा मौका। तो यहाँ पर दोस्तों आज हम जिस भर्ती के बारे में बात करने वाले हैं वो है NCC Special Entry, जिसके लिए दोस्तों ऑनलाइन आवेदन मांगे जा चुके हैं और ये जो भर्ती होनी है वो मार्च के महीने में होनी है। ठीक है, तो वीडियो में दोस्तों लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि इस भर्ती से रिलेटेड हम आपके लिए पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। लेकिन अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करना। तो दोस्तों ये है वो नोटिफिकेशन जो कि मैंने डाउनलोड करके रखी हुई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं join Indian Army NCC special entry scheme forty ninth course. ठीक है, अप्रैल 2021 में यहाँ पर आपके लिए जो है वो पूरी की पूरी आपका सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट कर दिया जाएगा। Short service commission एनटी यानी कि non technical for man and women, ठीक है, including ward of battle casualties of army personnel. मतलब अगर आपके पास में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट है या फिर आपके पास में एनसीसी का सी सर्टिफिकेट नहीं है और आप किसी आर्मी पर्सनल के बच्चे हैं जो कि बैटल कैजुअल्टीज हैं, ठीक है, तो आप इस भर्ती में जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों पूरी वीडियो के लिए आप देखते रहिएगा। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी में आप देख सकते हैं, आप इंडिया के किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। और अगर आप a subject of Nepal, a person of Indian origin who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka and East African countries of Kenya, ठीक है, अगर आप दोस्तों मतलब कहने का मतलब ये है कि इंडिया जो ये भर्ती है वो पूरी इंडिया के कैंडिडेट्स के लिए निकली हुई है, ठीक है, और इसमें अगर आप नेपाली गोरखा हैं तो भी आप इसमें शामिल हो सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों एज लिमिट की बात करें तो एज लिमिट आपके यहाँ पर होगी 19 साल से 25 साल, जिसकी डेट ऑफ बर्थ दोस्तों आपकी 1 जनवरी 2021 के लिए आपको 2 जनवरी 1996 से और 1 जनवरी 2002 के बीच में आपकी जो है वो डेट ऑफ बर्थ की कट ऑफ होनी चाहिए। मतलब 2 जनवरी 1996 से 1 जनवरी उन्नीस दो हज़ार दो के बीच में अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों education qualification and other criteria, ठीक है, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है दोस्तों आपकी degree of a recognise university और equivalent with aggregated of minimum 50% marks in taking into account marks of all the years, ठीक है, मतलब आपके पास में ग्रेजुएट होना जरूरी है आप, और ग्रेजुएशन में आपके 50% मार्क्स होना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर सर्विस इन एनसीसी, आपके पास में एनसीसी के सी सर्टिफिकेट में मिनिमम बी ग्रेड होना जरूरी है। अगर आपके पास में एनसीसी के जो सी सर्टिफिकेट है उसमें बी या ए ग्रेड है तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर आपका वैकेंसीज़ के बारे में कि यहाँ पर जो है वो वैकेंसीज हैं वो कितनी हैं। तो एनसीसी मैन के लिए और वुमेन के लिए अलग अलग वैकेंसीज निकली हुई हैं। मैन के लिए दोस्तों पचास वैकेंसीज निकली हैं, जिसमें से पैंतालीस general category and five for ward of battle casualties, ठीक है। उसके बाद में एनसीसी वुमेन में पाँच वैकेंसीज हैं only over all over India के लिए, जिसमें चार फॉर जनरल कैटेगरी के लिए हैं और एक है दोस्तों वार्ड ऑफ बैटल कैजुअलिटी, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपके प्रमोशन का आपको पूरी की पूरी डिटेल इस नोटिफिकेशन में दी गई है। तो आपका मैंने आपको बताया दोस्तों कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी मैंने आपको बता दी, आपकी वैकेंसीज कितनी है ये भी बता दी, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन भी बता दी। अगर आपको समझ में नहीं आई हो तो मैं आपको एक बार फिर बता देता हूँ। आपके लिए मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपने सिक्योर किए हों ग्रेजुएशन में और आपके पास में एनसीसी के सी सर्टिफिकेट में बी या फिर ए ग्रेड हो तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ये जो भर्ती है दोस्तों वो अप्रैल 2021 तक क्लियर हो जाएगी और इसके जो ऑनलाइन आवेदन हैं उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन दोस्तों इसके जो हैं वो कब से स्टार्ट होंगे वो भी हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे। तो दोस्तों इस भर्ती के जो ऑनलाइन आवेदन होंगे वो आप 30 दिसंबर 2020 से 28 जनवरी 2021 के बीच में कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो दोस्तों इसके ऑनलाइन आवेदन हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं, तो जल्दी से जल्दी अपने ऑनलाइन आवेदन करिए और इस भर्ती में शामिल होने का मौका पाएँ, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और अगर इस भर्ती से संबंधित कोई आपके मन में क्वेरी हो तो हमसे आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।